तो आज के इस वीडियो में हम बनाएंगे एक most powerful rocket motor तो इस motor को बनाने के बिदी मैंने step by step इस वीडियो में बताया है तो आप इसे बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखे आप इसे असानी से बना सकते हैं तो इस motor को बनाने में कुछ सोधानिया ब्रत्मी परती है जैसा कि आप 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 लॉंच करते हैं तो यह दिवाली rocket से काफी यह मजबूत और भारी भी होता है वजंदार जब यह लॉंच करियेगा यह निची दूरीताई करने के बाद जब यह वापस धरती का आप तो किसी के सर में भी लॉच सकता है तो इसके में से आप इसे किसी दूर दराज के एरिया में इसे लॉंच करें तो चलिए इसे बनाने के सुगा तक है जब यह लोटए को बनाने के लिए हमें चलिए कुछ इस तरीके से डीविशी पाइं और एकिन्च का शर्थे ओगी देख सकते निजिए एकिन्च का डीशी पाई नट ठीक है और ये चलिए रेक्सा गिले जो कि स्वाइक को हम मार्क मारएगे साट इंची हो ठीक है हम यहां से इसको शात इंच बहुत यहां से त matar से इसके कटिंग मारेगे इस तरीके से कट लेना है मैं इसको साइड में देख आँ ठीक है और यह है साथ इंच यह साथ इंच है जैंस आप ईसमें उनको इधर में रख करना आ अंदर में इसमृं देयान रहे उपर लपनिह में करना रहां अंदर में में करना एप इसम बचा की ईप है जो अच्छा सब्सक्राइब— एक साट को नहीं को लिए और इस साट भी करना है सेम वह ऐसा नहीं गृप इसके इस पार भी इसमें बनाना है लाकिन इतना कापी है मैंने अंदर में दोनों तरह गृप एक बाची तरह से गृप यहां पर इसकरेच कर दिया है ताकि यह जब इंसी लगएगा तो यह अची से पकर बनाना लिए अब इससे लगड़ी देना है इस टाइप का कुछ लगड़ी जो कि यह पर्टेक्ट आखको बढ़ता हूँ दम पर्टेक्ट इसमें बढ़ता हूँ तो मैंने दोनों तरफ रफ कर लिया है इधर में भी और इधर में भी और दोनों तरफ रफ करने के बाद इसे एमसील से एक तरफ से सील करना है ठीक है इसके मदब से कुछिसे से शिल करना है तो मेरे पास एक ही अंशिल बचा हुआ है मैं पहलोग बना कर रख शुगा हूं यह थीए ठीक तो एक तरफ से कहला हूँ और एक तरफ से 娘 से मैंने कर दिया है भर दी है यहां पर लगाकर कुछ तेल टैपपर यहां पर लगा कर ऐसे रख का ठीक है एंसील की जो पार्स है इसे नवश्टा कराओं लखको आप इसे दोनों को मिक्स कर जाएगा तो इसमें डाल कर और इस लखणी क्या मदद से आप इसे असानी से इसे दबा सकते हैं इस तरीके से दबाके इसे निट्काव सकते हैं ठीक है तो इसी तरह से मैंने भी बना यहां पर आप यह सुख जाए पहले से अभी मैं बना हूँगा तो समय ज़्यदा लग ज़्यदा क्योंकि सुख नहीं को तक्रीब है एक डेट गांता समय लेगा इसके वैसे मैंने पहले फिन बना करें रख लिया दो ठीक है तो यहां पर यहां पर यह शुख चुगा है और यहां मैं हमें पन की मदद से मैं पेण यूज़ कर रहा हूँ आपको भी इस्तूरड रावर कर सकते हैं पेई की मसद्स से यहां पर जिसे कि मैं यहांपर फूल कर गिया हूँ बीचों बीच जागे अगर एक इंच का है तो एक चोथ हाई आपको यहाँ पर होल करना है ठीक है यहाँ पर होल करने कवाद अब इसमें हम फियू डालेंगे तो चलिए अब फियू का रेस्वी और पो बताते हैं तो यह है पोटासियूम नाइट्रेट कि कहें पोटासियूम नाइट्रेट हमको चाहिए sum जके 65% दूसरा फिर चाहिए हमें एक शुगार पाओड़न पापके चाहिए 35% ज्योंकी होकी टॉटल रेस्वी अब ग्याम का 35 एपर ह cafणी, हुआ, कदश तरह झाहिं और हमें इन दोनों आपस में एक अच्छी त्रह से मिक्स करना हैhen picked, अगर हालता भी चुक होब और हालता हीज आपकराई हहा तरह तो कि 2500 पीजिए अजरी आपको दिखा है अब इन दोनों फ्यूल को आपस में इदम अच्छी से मिक्स करना है ताकि यह अच्छे से जल पाए अगर अलका भी यह मिक्स नहीं हुआ अच्छी से यह वर्क नहीं करेगा तो इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है अच्छे से मिक्स करते जाना है चीकि ये जचाकरी गेटिकने को अच्छा होगा मिख से बढ़ियां वर्प करें तो हमारा फिम मिखмос होगे रैडी होचुगा है तो चले इसके है भारते हैं रोकेत मोटर्ञ करें भरने से पहले इस रोकेट नूजल है इस नूजल को आपको चेदा से टेट की नूजल से बन्य कर लाए अब इसमें हम भरते हैं इतना भरने के बाद और जो यह लगडी का ठेया था इससे हम इसे वो दबाएंगे अच्छे से आपको टैग करना है ताकि फ्यूलोजन अच्छे से बैट पाएं इतना खाली रखना है ताकि इसमें हम यह एमसेल को बहर सके अब यह में रोकेट मोटा इसमें फ्यूलोजन अच्छे करना है अब इसमें सिल करना है यह रहां एमसेल के भीट करहा है कोई पी चीज दीला सकते हैं यहगे मिलताली मुट्टी होगे जिए तागी में एते कि इतना आपानी समुसका नहीं है एंसील हर जगा में जयता है इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद सील तरना है मिक्स हो गया अब यह जो इसका यह इंडर पॉइंट है इसे हम बंद करें लिए यह इंसील से चिछे देखते इसमें जो गिरिप बनाया था इसके वह से इंसील बनाया था ताकि यह जो है तेंसील जो है वह अच्छे से चारो तरफ पकड़ बना ले अंदर लिए मैं अभी हाथ मेरे लग रहा है तो इसको वाइल की मदद से तो गाई हमारा मोटर बन के रेट वह चुगा है तो चलिए इसे किसी दूर दिराज के अरिया में लॉंच करके देखते है तो गाई हम आ चुके हैं पब्लीक प्रोपटी से काफी कोसो दूर तो चलिए इस मोटर को लॉंच करके देखते हैं कि यह कितना उपर तक जाता है कि वाओ याँ गाई इतना दम तेजी से हुआ कि